अस्सलामुअलैकुम my dear students, हम chapter number 6 Valuing Others की Comprehension कर रहे हैं। आज हम उसमें द की प्रोनाउंसिएशन के बारे में करेंगे, बात करेंगे। प्रोनाउंसिएशन कहते हैं किसी भी चीज़, लफ्ज़ की अदायगी को। आपको पता है कि the is a article. What is an article? It is an adjective. It modifies a noun. Article जो है वो एक एडजेक्टिव होता है जो नाउन को मॉडिफाई करता है, तब्दील करता है। द आर्टिकल कब यूज़ किया जाता है ये हम पहले भी पढ़ लेते हैं, पढ़ चुके हैं, आज हम उसकी दोहराई कर लेते हैं। To specify a particular noun, किसी मखसूस नाउन को आ, के साथ जब हम द लगाते हैं तो वो ख़ास हो जाता है नाउन। जैसे एन एप्पल, एक दरख्त पे बहुत सारे एप्पल्स लगे हुए हैं, कोई भी एप्पल हो सकता है, एक एप्पल, लेकिन जब हम कहेंगे द एप्पल तो उनमें से ख़ास एप्पल की तरफ इशारा होगा, द एप्पल। अब हम देखते हैं कि हम इस द आर्टिकल को दी पढ़ते हैं या द पढ़ते हैं। तो आ, अगर तो कॉन्सोनेंट से पहले आए तो हम द पढ़ते हैं, और अगर वावल से शुरू हो रहा हो तो हम दी पढ़ते हैं, जैसे द गार्लिक और the apple. So pronounce the as before a consonant sound, the vase. और अगर इसी को हम इससे पहले वावल लगा देंगे इंटरेस्टिंग वेस, तो ये दी बन जाएगा। ठीक है, जो वर्ड जो है वो किसी कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा हो उससे अगर पहले टी एच ई आर्टिकल लगे तो हम उसको द प्रोनाउंस करते हैं, और अगर किसी वॉवल से पहले आर्टिकल लगे तो उसे हम दी प्रोनाउंस करते हैं। ठीक है, जैसे ये क्या है, आपकी रिवीजन भी हो जाएगी। ये है ऑरेंज। ऑरेंज के स्पेलिंग लिखें, शाबाश, O R A N G E, orange. तो ऑरेंज किससे स्टार्ट हो रहा है? एक वॉवल से, तो इसके साथ क्या लगेगा? दी ऑरेंज। हम इसको अगर स्पेसिफिक बनाना चाहेंगे तो इससे पहले दी ऑरेंज। ये क्या है? शाबाश, इसके स्पेलिंग लिखें। हमेशा फ्रेश एप्पल का जूस पिएं। Apples, A double P L E S, apples. Apples किससे स्टार्ट हो रहे हैं? वॉवल से। और हम इससे अगर पहले टी एच ई लगाएंगे तो उसको दी प्रोनाउंस करेंगे, दी एप्पल्स। ये क्या है?
खुद से स्पेलिंग लिखें, शाबाश। ये है अम्ब्रेलाज। छतरी को English में अम्ब्रेलाज कहते हैं और अम्ब्रेलाज भी यू जो है वो वॉवल है, उससे शुरू हो रही हैं, तो इसको क्या पढ़ेंगे अगर टी एच ई पहले लगाएंगे? The, the umbrellas, because the they start with the vowel. Next है गाड़ी में जो गाड़ी का मालिक हो उसको क्या कहते हैं? Owner, O W N E R, owner. Owner किससे स्टार्ट हो रहा है? वॉवल से। इससे पहले अगर हम टी एच ई लगाएंगे तो इसको दी प्रोनाउंस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, ये क्या है? Bottles, B O double T L E S, bottles. और इनके साथ क्या लगेगा? T H E, the, the bottles, क्योंकि ये कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रही हैं। ये क्या है? मैच। दो टीमें आपस में मुकाबला करती हैं, उसको मैच कहते हैं। क्रिकेट का मैच भी हो सकता है, फुटबॉल का भी हो सकता है। इसके स्पेलिंग है M A T C H, match. ये किससे शुरू हो रहा है? शाबाश, कॉन्सोनेंट से। तो इससे पहले भी हम द प्रोनाउंस करेंगे, द मैच। ये क्या है? फाइल। फाइल के क्या स्पेलिंग है? F I L E, file. और ये क्या है? कॉन्सोनेंट से वर्ड शुरू हो रहा है। इससे पहले अगर हम टी एच ई लगाएंगे तो उसे द प्रोनाउंस करेंगे। ये क्या है? House, H O U S E, house. ये किससे स्टार्ट हो रहा है? कॉन्सोनेंट से। और कॉन्सोनेंट से पहले टी एच ई लगाएगा तो द प्रोनाउंस होगा। My dear student, successful people are not gifted. जो कामयाब लोग होते हैं उनको कोई ख़ास तोहफ़ा नहीं मिलता। They just work hard, वो सिर्फ मेहनती होते हैं। देन सक्सीड ऑन पर्पस, उनकी ज़िंदगी का मकसद होता है और वो कामयाब होते हैं। तो आज से मेहनत करना अपने ऊपर लाजिम कर लें, रोज़ का सबक रोज़ याद करें और अल्लाह ताला को मेहनती लोग पसंद हैं। अल्लाह आ, की किताब को भी तर्जुमे से पढ़ें और दुनिया की ज़िंदगी बेहतरीन ज़िंदगी गुजारें। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इसको like और share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।